आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बेसन से बने दो आइटम जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है बेसन। अब जो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये सारी चीज़ें मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ, जो कि है हरी मिर्च, धना, अजवाइन, नमक, अदरक के टुकड़े, सूखी लाल मिर्च, काली मिर्च और लौंग। इन सारी चीज़ों को मैं एक जार में निकाल लेती हूँ, क्योंकि अब हम इसे पीसेंगे। तो गाइस, मैंने ना इसमें बिल्कुल भी पानी वगैरह कुछ भी नहीं डाला है, हमें इसे सूखा पीसना है। ये देखिए, ये पिस चुका है, ये बिल्कुल इस तरीके का हमें इसे पीसना है। तो चलिए गाइस, अब बेसन को मैं इस बड़े से कटोरे में निकाल लेती हूँ। उससे क्या होगा कि बेसन अच्छी तरह से मड़ पाएगा। तो अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ तेल। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा तेल इसमें ऐड किया है और अब मैं इसमें जो हमने मसाला तैयार किया था वो मैं इसमें डालूँगी। अब मैं इसमें मिलाऊँगी थोड़ी सी हरा धनिया और इन सारी चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी, जिससे जो मसाला है वो पूरे बेसन में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। उसके बाद मैं इसमें मिलाऊँगी थोड़ा सा हल्दी, जो बहुत ही अच्छा कलर देगा हमारी बेसन की पपड़ी को। तो चलिए, अब ये मिक्स कर लिया है मैंने। अब मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करती जाऊंगी और इसको अच्छी तरह से हमें मार लेना है। तो आप देख सकते हैं गाइस, मेरा बेसन अच्छी तरह से मट चुका है। तो अब मैं इसकी छोटी सी लोई तोड़कर इस तरीके से इसको लंबा कर लेती हूँ और फिर हम इसके करेंगे छोटे-छोटे पीसेस, क्योंकि हमें इसकी छोटी-छोटी पपड़ियाँ बनानी है। अगर आप पपड़ी का साइज़ थोड़ा बड़ा करना चाहते हैं तो आप इसकी लोई बड़ी-बड़ी तोड़ सकते हैं। तो चलिए, हमारी सारी लोइयाँ बन के रेडी हो चुकी हैं। अब मैं इसको बेल लेती हूँ। तो अब हमें इस तरीके से छोटी-छोटी जो हमारी पपड़ी है वो बना लेनी है। तो इसी तरह से मैं सारी बना लेती हूँ। और अब मैं क्या करूँगी कि चाकू से इस तरीके से इसमें इसको काट लूँगी। उससे क्या होगा कि ये फूलेंगी नहीं। तो मेरी सारी पपड़ी बन के रेडी हो चुकी है। मेरे पास जो और बेसन बचा था उसकी मैंने बना ली है बतिया। कुछ नहीं, बस हमें छोटी-छोटी लोई तोड़नी है और अपने दोनों हाथों की सहायता से इस तरीके से इसको लंबा कर लेना है। तो बस हमारी बतिया और पपड़ी बन के रेडी हो चुकी है। तो अब हम इसको सेक लेते हैं। तो हमारा तेल अब गर्म हो चुका है। तो मैं एक एक करके सारी पपड़ियाँ इसमें डाल देती हूँ।
तो बिल्कुल हल्के हाथ से हमें इसे चलाते रहना है और बीच-बीच में हमें इसे पलटते रहना है। उससे क्या होगा कि हमारी जो पपड़ी है वो दोनों साइड से अच्छी तरह से सिक जाएगी। अब आप देख सकते हैं हल्की ब्राउन टाइप की हो गई हैं, इसका मतलब ये सिक चुकी हैं। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। तो पेपर के ऊपर मैं इसे निकाल लेती हूँ, जिससे बचा कुचा जो तेल है वो भी अलग हो जाए। तो मैंने यहाँ पे छोटे और बड़े दोनों साइज़ की पपड़ियाँ बनाई हैं। आपको जिस साइज़ की खाना पसंद है आप उस साइज़ की बना सकते हैं। तो चलिए बड़ी वाली पपड़ियाँ भी हमारी सिक चुकी हैं, तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो चलिए एंड में जो हमने बत्तियाँ बनाई थी उसको भी अब हम सेंक लेते हैं। तो बस इसी तरह से हमें इसे सेकते रहना है, जिससे चारों तरफ से अच्छी तरह से सिक जाएं। और हमें इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, वरना ये जल भी सकती हैं, तो उसका टेस्ट फिर अच्छा नहीं लगेगा। तो बस ये सिक चुकी हैं और अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो हमारी सारी चीज़ें बन के रेडी हो चुकी हैं और आप इसे सुबह नाश्ते के साथ इंजॉय कर सकते हैं। कई बार होता है ना गाइस कि हमें छोटी मोटी सी भूख लगती है और हमारी कुछ बनाने की इच्छा भी नहीं होती, तब ये बहुत काम आती हैं। तो गाइज़ agar apko meri video pasand aayi ho to video ko like, share and channel ko subscribe ज़रूर करिएगा और वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी।